आज जिस पर्सनालिटी की हम बात करेंगे, इन्होंने 32 में अपने करियर की शुरुआत की और 45 पर आकर इन्हें सक्सेस मिली। सक्सेस तो क्या, रिकग्निशन तब मिली। कहते हैं कि इस इंडस्ट्री में लक बहुत काम करता है। इनके लक की मैं आपको क्या बात बताऊं कि एक बड़े सुपरस्टार की फिल्म में इन्हें काम मिला। फिल्म शुरू होने के 15 दिनों पहले इन्हें रिप्लेस कर दिया गया। इसके बाद एक ऑस्कर विनिंग फिल्म का ये हिस्सा भी थे, लेकिन उस फिल्म में इनका रोल इतना छोटा था कि मेकर्स ने क्रेडिट देना भी ठीक नहीं समझा। फैमिली मैन सीरीज तो आप सबने देखी ही होगी, इसका सेकंड पार्ट भी अभी आ गया है। इस सीरीज में मनोज बाजपेयी ने अपनी फैमिली से भी ज्यादा टाइम इस व्यक्ति को दिया है जिनकी हम आज बात करेंगे। बात करेंगे फैमिली मैन के जेके यानी कि शारिब हाशमी की। शारिब हाशमी की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब आमिर खान के कारण करियर खत्म हुआ और शाहरुख ने करियर को फिर से शुरू करा दिया। क्यों शारिब के नेशनल अवार्ड विनिंग फिल्म देने के बावजूद इस इंडस्ट्री ने उन्हें साइडलाइन किया और कैसे सालों तक बड़े पर्दे पर किस्मत आजमाते रहे, लेकिन सक्सेस मिली ओटीटी प्लेटफॉर्म पर फैमिली मैन से। शारिब मुंबईकर है, उनकी परवरिश मुंबई में ही हुई है। पिता एक जर्नलिस्ट थे और मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे। चौल में बचपन का ज्यादातर समय बीता है, लेकिन इस चीज के लिए बिल्कुल भी दुख नहीं है क्योंकि चौल में रहने के बावजूद काफी हाई प्रोफाइल कॉन्टैक्ट्स उनके पिता के थे। सेलिब्रिटीज के साथ उठना बैठना था, फिल्मों के सेट्स पर एक्सेस भी थी और सेलिब्रिटीज कई बार घर पे भी आते थे, तो लेस प्रिविलेज कभी भी फील नहीं हुआ उन्हें। शारिब ने अपने आसपास फिल्मी माहौल और सेलिब्रिटीज को ही देखा था। बचपन से अगर वो कुछ करना चाहते थे तो वो थी सिर्फ और सिर्फ एक्टिंग, और बचपन से ही उन्होंने अपनी एक्टिंग क्लासेस शुरू कर दी थी, किसी इंस्टीट्यूट से नहीं बल्कि टीवी पर फिल्में देख देख कर। और ये टीवी भी वो अपने घर पर नहीं देखते थे, घर से निकलते थे और अगर उन्हें किसी घर की खिड़की में से अंदर टीवी चलती हुई दिखती थी तो वो खिड़की से खड़े होकर पूरी पूरी फिल्में देख लिया करते थे। कुछ इस तरह से उन्होंने इंडस्ट्री की कल्ट फिल्मों को देखा है। इनफैक्ट कई बार वो अपने पिता के साथ फिल्मों के सेट पर भी गए हैं क्योंकि उनके पिता जर्नलिस्ट थे। उनका कहना है कि आमिर खान की फिल्मों के सेट पर भी गए, लेकिन जितनी भी फिल्मों के सेट पर वो गए आमिर की, वो सभी फिल्में जो हैं वो फ्लॉप रही। लेकिन तभी से वो आमिर खान के बहुत बड़े फैन बन गए। शारिब ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर की।
हम तुम पर मरते हैं, ये फिल्म आई थी गोविंदा की। इस फिल्म पर वो असिस्टेंट डायरेक्टर थे और तब गोविंदा और जॉनी लीवर को काम करते हुए देख उनके अंदर वो और जज्बा बहुत बड़ा हो गया कि मुझे एक्टर ही बनना है। इसी दौरान वो राइटिंग अच्छी किया करते थे, तो तब एमटीवी में राइटर के तौर पर उनकी जॉब लग गई। लेकिन इस जॉब के साथ साथ भी उन्हें एक्ट करने को मिल रहा था, क्योंकि तब एमटीवी बकरा आया करता था और इसके लिए उन्हें अलग-अलग लोगों की ज़रूरत पड़ती थी शूट में, तो कुछ छोटे-मोटे किरदार इन्हें भी मिल जाते थे। ये वो टाइम था जब कैमरे के सामने एक्ट करने का एक्सपीरियंस ले रहे थे, सीख रहे थे कि कैसे कैमरा फेस करते हैं। इस दौरान शादी भी हो गई, जॉब अच्छी चल रही है, परफेक्ट सब कुछ चल रहा है, तब इंसान जो है वो ग्रोथ करने का डिसीजन लेता है। इधर शारिब को दुबई में एक अच्छी जॉब की ऑफर मिल रही थी और वो दुबई जाने की तैयारी कर रहे थे। साथ ही वो फिल्म इंडस्ट्री में छोटे-मोटे किरदारों के लिए ऑडिशंस भी दे रहे थे, क्योंकि एक्टिंग तो उन्हें अल्टीमेटली करना ही था। और इससे पहले भी कुछ एकाध फिल्मों में अगर उन्होंने छोटे-मोटे किरदार किए तो उसके लिए जॉब से छुट्टी लेकर एक दिन की वो अपना काम करके आ जाया करते थे, इसीलिए वो ऑडिशंस भी रेगुलर बेसिस पर दे रहे थे। तब आमिर खान की वाइफ किरण राव जो है धोबी घाट फिल्म बना रही थी। प्रतीक बब्बर को लेकर ये फिल्म बनाई जा रही थी और इस फिल्म में प्रतीक के बड़े भाई के किरदार के लिए शारिब का सिलेक्शन हो गया था। शारिब महीनों तक अपने इस किरदार के लिए तैयारी करते रहे, क्योंकि आमिर खान के प्रोडक्शन में काम कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपके काम के साथ कॉम्प्रोमाइज़ तो बिल्कुल नहीं हो सकता है, आपको अच्छे से तैयारी करनी है। यही तैयारी शारिब ने कर ली। ऑफिस में छुट्टियों की बात करना, हर चीज़ तय था कि कब जाना है, कब शूट करना है और कौन सा किरदार है। शूटिंग शुरू होने के 15 दिन पहले शारिब को किरण राव का कॉल आता है और किरण राव कहती है कि आप इस पार्ट के लिए सूट नहीं कर रहे हैं, जो किरदार हमारा है उसके साथ आपका लुक मैच नहीं हो रहा है, इसीलिए आप इस फिल्म में हमारे साथ नहीं आ सकते। तब शारिब ने उन्हें ऑफर किया कि अगर ज़रूरत है तो मैं दाढ़ी बढ़ा लूँगा, आप उसके साथ भी टेस्ट कर सकते हैं, लेकिन किरण राव ने उन्हें ऐसा कोई ऑप्शन दिया ही नहीं। ये वो टाइम था जब शारिब बुरी तरीके से टूट गए थे, क्योंकि फिल्म के इतना नज़दीक आकर उनसे फिल्म छीन लेना, तो वो दर्द तो एक एक्टर ही जान सकता है कि ये दर्द कैसा होता है। और शारिब के साथ ये दर्द पहली बार हुआ था तो उन्हें रोना आ गया। इस इंसिडेंट ने उन्हें बुरी तरीके से तोड़ दिया, लेकिन उनके एक्टर बनने के सपने को बहुत मजबूत बना दिया इस इंसिडेंट ने। और तब शारिब ने डिसाइड किया कि वो अपनी जॉब छोड़ेंगे और वो अब full टाइम एक्टर ही बनेंगे। दिसंबर 1 2008 में शारिब ने एमटीवी की वो जॉब छोड़ दी एक नए सफ़र की शुरुआत करने के लिए। उन्हें नहीं पता था कि इस नए सफ़र में उनकी ज़िंदगी पूरी बदल जाएगी। जिस सक्सेस को हासिल करने वो निकले हैं उसको मिलने में तो टाइम लगेगा ही, लेकिन इस बीच में वो बहुत कुछ खो देंगे, बीवी के गहने और घर भी। इस दौरान उन्होंने इधर उधर और ऑडिशंस देना शुरू किया। स्लम डॉग मिलियनेयर फिल्म के लिए उन्होंने ऑडिशन दिया और तब इस फिल्म में एक छोटे से किरदार के लिए उन्हें सेलेक्ट भी कर लिया गया। फिल्म बहुत बड़ी थी, बड़े लोग इस फिल्म से जुड़े थे, इसीलिए शारिब ने इस फिल्म में वो छोटा सा किरदार किया। हालांकि इस किरदार के लिए इन्हें क्रेडिट नहीं दिया गया, लेकिन फिल्म को ऑस्कर्स मिले थे। लेकिन इसके बाद वापस एक डल फेज आ गया, वापस ब्रेक लग गया करियर पर, कोई रोल्स नहीं, काम नहीं मिल रहा है, जहां ऑडिशंस दे रहे हैं वहां पर नो ही सुन रहे हैं और नो सुनने के बावजूद आपको अपने आप को पॉजिटिव रखना है। कुछ इस तरह की परिस्थिति हो गई थी। फाइनेंशियली टूट रहे थे, सेविंग्स सारी खत्म हो गई थी, बीवी के गहने तक बेचने पड़े थे, वो टाइम आ गया था। और तब शारिब ने डिसाइड किया कि वो फिर से अपनी जॉब राइटर वाली जो है वही ले लेंगे। उन्होंने यूटीवी ज्वाइन कर लिया और वहां पर शोज के लिए लिखने लगे। इस बार इरादा पक्का था कि अच्छे से काम ही करना है, क्योंकि फाइनेंशियली काफ़ी टूट गए थे, घर तक बेचने की नौबत आ गई थी और फैमिली चलानी थी। इसीलिए इस बार शारिब ने सोचा था कि बस अब मैं यही करूंगा, हो गया मुझे जितना ट्राई करना था। उम्र भी हो रही थी, इसीलिए बार बार हर रोज़ करियर चेंज नहीं कर सकते हैं। ऐसे में जैसे ही उन्होंने यूटीवी में जॉब करना शुरू किया, तभी एक इतना बड़ा ऑफर आया कि इस ऑफर को रिजेक्ट करते तो शायद बेवकूफ़ी होती। ये ऑफर था यशराज फिल्म से। शाहरुख खान की फिल्म में काम करने का मौका मिला था। जब तक है जां फिल्म के लिए ये ऑफर था। एक तरफ जहां आमिर खान ने उन्हें ठुकरा दिया था फिल्म धोबी घाट से, वहीं अब शाहरुख की वजह से उन्हें एक बार फिर से अपना करियर रिवाइव करने का मौका मिल रहा था। शारिब को ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी लगी। इनिशियली शारिब ने सोचा था कि मैं कुछ दिनों की छुट्टी लेके शूट कर लूँगा और उन्होंने लीव एप्लीकेशन भी डाल दी थी, लेकिन बाद में इस फिल्म के साथ फिल्मिस्तान नाम की भी फिल्म का ऑफर आ गया। इस फिल्म के लिए वो राइटिंग वैसे ही कर रहे थे और डायरेक्टर ने कहा कि तुम इस फिल्म में एक्ट क्यों नहीं करते हो। तो हाथ में दो फिल्में थी और एक में शाहरुख खान बहुत बड़ी फिल्म थी और दूसरी फिल्म की कहानी खुद लिख रहे थे, पता था कि कैसी फिल्म है, इसीलिए ये टाइम उन्हें राइट लगा। एक बार फिर से उन्होंने जॉब छोड़ी और अब फिल्मी सफ़र की शुरुआत हुई। अब शाहरुख खान, अनुष्का शर्मा, कटरीना कैफ के साथ शूटिंग की। फिल्म एक अलग एक्सपीरियंस था उनके लिए। बड़ी फिल्म, बड़ी स्टार कास्ट के साथ, रोल भले ही छोटा था लेकिन सीखने को बहुत मिला था। इसके बाद फिल्मिस्तान फिल्म की शूटिंग की। फिल्म बेहतरीन बनी। फिल्म को क्रिटिक्स ने बहुत तारीफ दी, नेशनल अवार्ड मिला इस फिल्म को और कई सारे अवार्ड फंक्शन में शारिब को नॉमिनेट भी किया गया था और इंडस्ट्री में सब ने खुले हाथों से welcome किया था और कहा था कि you have arrived, मतलब तुम अब आ चुके हो, अब तुम्हें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। शारिब को भी कॉन्फिडेंस आ गया था कि अब फाइनली चलो, मेरे इतने सालों की जो मेहनत है वो रंग लाई और फल मिल रहे हैं मुझे मेहनत के।
लेकिन यकीन मानिए कि इस फिल्म के बाद भी शारिब ने एक डल फेस देखा। उनका कहना था कि जो लोग मुझे फिल्म की शूटिंग के दौरान या जब अवार्ड्स मिल रहे थे तब कह रहे थे कि अब तुम्हें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, वही लोग इवेंट और पार्टीज़ में जब मिलते थे तो मुझे पहचानने से भी इनकार करते थे, हेलो तक का जवाब नहीं देते थे। इस तरह का बुरा बर्ताव उन्होंने इंडस्ट्री में देखा है। उसके बावजूद उन्होंने अपने आप को पॉजिटिव रखा। पर्सनल लाइफ की प्रॉब्लम्स तो एक अलग दुनिया थी। शारिब कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि फिल्मिस्तान के बाद उन्हें फिल्में ऑफर नहीं हुई, उन्हें फिल्में ऑफर हुई, उन्होंने फिल्मों की शूटिंग भी की, लेकिन कुछ फिल्में तो बनी ही नहीं, कुछ आधे अधूरे में ही अटक गई और इस कारण एक ऐसी फिल्म नहीं थी फिल्मिस्तान के बाद जो पूरी हुई हो। इस टाइम में मेंटली बहुत डिप्रेस हो गया था, टूट गया था, क्योंकि आप परफॉर्म कर रहे हो उसके बावजूद एक डल फेज आप अपनी लाइफ में देख रहे हो। इसके बाद कुछ और फिल्मों में भी काम किया शारिब ने, लेकिन वो तारीफ नहीं मिली जो बतौर एक एक्टर उन्हें मिलनी चाहिए थी। ये काफ़ी टफ टाइम था क्योंकि नेशनल अवार्ड विनिंग फिल्म में वो काम कर चुके थे, उसके बावजूद वो एक टफ दौर से गुजर रहे थे। इसी दौरान उन्हें पता चला कि राज एंड डी के जो है फैमिली मैन करके सीरीज बना रहे हैं और उस सीरीज में काफी किरदारों की जरूरत है। तो घोष करके एक किरदार था जो कि बंगाली किरदार था, इसके लिए शारिब ऑडिशन देने गए। लेकिन उस दिन शारिब का ऑडिशन नहीं हुआ क्योंकि उन्हें कुछ बंगाली लाइंस पढ़नी थी और बीइंग अ महाराष्ट्रियन उनके लिए वो बंगाली बोलना बड़ा मुश्किल था, इसीलिए उन्होंने प्रैक्टिस के लिए समय मांगा। जब दूसरी बार वो अपने उस रोल के लिए ऑडिशन देने आए तब राज और डीके ने पता नहीं उनके अंदर क्या देखा कि उन्होंने उनसे जेके वाले रोल के लिए ऑडिशन लिया और ये ऑडिशन उन्हें इतना सही लगा कि फाइनली जो एक छोटे से घोष वाला रोल करने के लिए वहां पर शारिब गए थे, उन्हें एक full फ्लेज्ड लीड के साथ पैरेलल वाला रोल मिला था जेके का। और ये सीरीज इतनी बड़ी साबित हुई, ये सीरीज ने ओटीटी प्लेटफॉर्म की तो अच्छी अच्छी सीरीज को टक्कर दी ही है, फिल्म इंडस्ट्री की बड़ी फिल्मों से भी सुपरहिट इस सीरीज को माना गया है। पहला पार्ट पता था कि हिट होगा, यही कारण है कि पहला पार्ट रिलीज होता उससे पहले ही सेकंड पार्ट की शूटिंग शुरू कर दी गई थी। और अचानक से वो टाइम आ गया कि जिस शारिब को इंडस्ट्री नो कह रही थी, रिजेक्ट कर रही थी, सेलेक्ट करके मना कर दिया था, छोटे मोटे किरदार दे रहे थे, क्रेडिट नहीं दे रहे थे, उसी शारिब का आज नाम गूगल पर टाइप किया जाता है। लोग उसके बारे में जानना चाहते हैं कि आखिर शारिब का क्या है बैकग्राउंड, वो कहाँ से आए, क्या उनका करियर रहा, कैसा स्ट्रगल रहा। और वाकई में जब उनके स्ट्रगल की स्टोरी सुनते हैं तो लगता है कि आज जो सक्सेस उन्हें मिली है, भले ही देर से मिली हो, लेकिन 100% वो इस सक्सेस के हकदार हैं। कुछ इस तरह की इंस्पायरिंग स्टोरी है हमारे फैमिली मैन जेके की, यानी कि शारिब हाशमी की। आने वाले समय में वो हमें kangana ranaut के साथ धाकड़ फिल्म में भी नजर आने वाले हैं। एंड we hope कि इस तरह के एक्टर्स को इंडस्ट्री ज़्यादा से ज़्यादा काम दे, क्योंकि बेहतरीन एक्टिंग देखना चाहते हैं। खूबसूरती तो हमने इस स्क्रीन पर बहुत देखी है और आपने पूरा 2000 का जो एरा है वो खूबसूरती पर ही खींचा है फिल्म इंडस्ट्री को।
अब वक्त है खूबसूरत एक्टिंग देखने का, जो अब हमें ओटीटी प्लेटफॉर्म के थ्रू देखने को मिल रही है। जेके का और कौन सी फिल्म का कौन सा किरदार आपको याद है, कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल bollywood thikana.